नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर संदीब दोस्तों हजरूं आपके सामने अपनी नहीं वीडियो के साथ है तो दोस्तों आज का जो हमारा नुस्का है वो A to Z किसी भी तरह का गुप्तरोग हो जो हज्त मैं सुन से आया हो कोई भी परेशानी हो नमर्दी हो धात की दिक्कत हो स्वपंदोश हो शिगरपातन हो शुक्रानों की कमी हो या नसों की कमजूरी हो A to Z किसी भी तरह की दिक्कत हो जो हज्त मैं थूं से आयी हो तो उसके लिए दोस्तों ये बहुत ही अच्छा फार्मूला है और मेरा सबसे जड़ा यूज होने वाला फार्मूला ये है इस फार्मूले को मैं सबसे ज़्यादा यूज करता हूँ तो दोस्तों आते हैं नसके की तरफ तो दोस्तों ये वो फार्मूला है मैं आपको बैक कैमरा करके दिखा देता हूँ और इसके बारे में बता देता हूँ तो दोस्तो ये है हमारा फार्मूला इसमें दोस्तो जो ये जड़ी बूटियां है ये सारी 100-100 ग्राम लेनी है और उसके बाद जो ये भसमें है ये आपको 5-5 ग्राम लेनी है बस में ये जड़ी बूटियां जड़ी बूटियां 100-100 ग्राम बस में 55 ग्राम तो दोस्तों जो इसकी खने की मात्रा है वो एक ग्राम से तीन ग्राम तक एक मरीज को एक टाइम में दी जा सकती है ये दवा सुबह शाम देनी है जो मेरे वैद भाई हैं वो मरीज की कंडिशन देखके उसी हिसाब से मरीजों को ये दवा दे सकते है दोस्तों बहुत ही पावरफुल नुस्का है मेरा आजमाया हुआ है और इस नुस्के का मैं बहुत ज़्यादा इस्तमाल करता हूँ तो दोस्तों आप इस नुस्के को यूज करें इसका फाइदा उठाएं दोस्तों ये नुस्का चाहे खून की कमी हो या शरीरिक कमजोरी हो हाथ परों में कमपन होती हो दोस्तों A to Z सभी बिमारियों पे काम करेगा जो हस्तमैतुन की वज़ा से उत्पन हुई है और दोस्तों इस नुस्के के साथ आपको क्या करना है पाचन शक्ती के लिए कोई अच्छा सा चूरनी यूज करना है जो पाचन शक्ती बढ़ाए क्योंकि कई बार ऐसा होता है जो भाई होते हैं पाचन शक्ती जिनकी कमजोर होती है या जिने लूज मोशन की शिकायत जल्दी-जल्दी हो जाती है तो उन भाईयों को ये थोड़ा पचने में मुश्किल होता है तो इसके साथ आपको ये अच्छा सा चूरनी यूज करें उससे आपकी पाचन शक्ती भी अच्छी रहेगी और ये दवा अच्छी से हजम होगी, अच्छी से काम करेगी और दोस्तो दूतरा आपको इसके साथ यूज करना है तेल कोई भी अच्छा सा तेल आपको अपने लिंक पर मालिश के लिए यूज करना है उससे दोस्तो अगर नसों की दिक्कत है तो वो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी ये नुस्का तो अपना काम करता ही है मगर साथ में अगर इसे एक्स्ट्रा स्पोर्ट अगर दी जाती है तो वो जो काम दस दिन में होना वो दो दिन के अंदर हो जाता है तो दोस्तो इस चीज का आप खास द्यान रखें इस नुस्के को योज करें इसका लाब उठाएं और दोस्तो मेरे चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल न भूलें मेरे चैनल को जरूर सस्क्राइब करें धन्यवाद